લགત્ંસાલསને લགસ્યને લགસ્ત્ય છે લགત્યને સીત્ત્યને તેલག માંસ્કે વંત્વણે લགસફ્ત્યને અ गरदा गरदे लागो उने भायकोच्छा यसले हामी नेपाला बशने जन्ता का सासाते काम का लागी बिदेशे एका जन्ता लाई पनी असर गरने देखिनचा आकिर किना जन्ता को बिप्रीद गई सरकार ले जवर जस्ती MDMS लागो गरदे छता की रहीच MDMS को कंट्रोबर्से ट्रस्मी गाइज येस वित्र तपाई हामी सबेले जान्नु परने सीरियस कंचेर अर्रू लुकायर राखे एका चन सो विडियो एकदम ध्यान दियेरा सुन्नों होला MDMS को सुरुबात नेपाल मा सुरुआंचे 2016 बाट जब NTA और ताथ नेपाल दूर संचार फ्राधी करणले IMEI लाई कंबल चरी गरे को थियो रा IMEI दर्ता नब अएका फोन अरू एप्रेल फर्स्ट 2017 बाट चलने चैन वनी चेतावनी दिये को थियो यदि IMEI को बारे मा बुजने वनी सी यो योटा 15 डिजिट को यूनिक कोड हो जुन परतेक मोबाईल को लागी छुट्टा चुट्टी उने गर दाशा अर्थाथ यो चैन मोबाईल को लागी नागरतता सरन्ने हो रव यदि एक परटक मोबाईल को MDMS नमर ब्लाक लिस्ट मा परे येसमा कुने पोनी अपरेटर को SIM हालता चल देना तरह मोबाईल को बाटी कुने पनी फीचर मा असर परदेना रव सिम कार्ट मात्र नचलने होंच अब सिम्कार्ने न चलने भवाज से मोबाइल फोन के कामको जनता को टेक्स बाठ एक अरब खर्चगरी लाई एको सिस्टम हो MDMS अनि येसको वर्किंग परपोजेरने वाने त्यूपनी रामरी थियो नेपाल मा भनसार चली इल्लीगली इंपोर्ट होने फोन मा रोक लगावने किनकी स्मार्टफोन इंपोर्ट गरदा फोन को फ्राइस मा 5% एक्साइस ड्यूटी रथिस माथी 13% भैट तिरी इंपोर्ट होने गरदा तेशली करदा लिगली इमपोर्ट हुने फ़नको फ्राइस अठार परसेन मायंगो हुने गरदा चा कमपारिंग टू पंसार शलेर लाईये का फ़न अरू NDA का अनुसार नेपाल स्मार्टफोन मार्केट मार् टूटल स्मार्टफोन को 25 परसेन इस्मार्टफोन हरू ये सरी ने कर सले र इल्लीगली इमपोर्ट भाय का फोन अरुछन। येदी बेला सम्मा MDMS लागु गरने येवटा रामराई कदम जस्तु भाय को थियो। तर पॉस्ट नौ गते अन्टी एले येवटा नया सुचना निकाल शा। र तियो सुचना अनुसार बिदेश बाटा नेपाल आउंदा आफुषित एल्टा मुबाईल मात्र लियाउन पाउने विदाउट कस्टम जाजेज। दोस्रो मुबाईल लियाउँदा अठार परसेंट गवर्मेंट ले तिन्नु पने र तेस्रो मुबाईल लियाएमा तेस्रो मुबाईल बंसार माई जफ़त होने। अब यू सुचना अनुसार MDMS को मुख्य लच्छे वान्दा जाई यू अलिक्याता बटकिये र फरकने गवर्मेंगो देखियो। र तेसी कारण ले गड़दा 27 तेस भंदा बड़ी देश माँ बसने नेपाली नागरिक द्वारा हाश्टाइक NoNotAgain र हाश्टाइक NoRemittance चसता क्यामपेन हरों चलाईए। नुमेरा कमपनी जसलाई NTA द्वारा MDMS सिस्टम नेपाल मा लेवने कॉंट्रेक्ट दिये कु थियू। तेसका बिविन्ना कांड हरू पोईली बाटनी चली रएकार है शन। जस्ताइ मली सियमा NTA जस्ताइ MCMC पनी नुमेरालाई 2004 दमा हरा एका फोन हरूमा कुनी पनी सिमकार हाल्दान नचलनी बनावनोको लागी कॉंट्रेक्ट दिये कु थियू। जसका लागी MCMC ले नुमेरालाई IMI नम्मर, फोन नम्मर, नाइकता नम्मर, पासपोर्ट नम्मर जस्ता धेरैनी सिंसिटिव जानकारी अरू दिये कु थियू। जुन लिख चै नुमेरा बाटा भई कमपनी सितको कॉंट्रेक्ट ने कैंसल करिये कु थियू। और था सचनी सेक्चोटी जुन कमपनी बाटा एत्तरोट फुलू फोड होना सकीन छा। ते कमपनी लाई फेरी आमरो नेपाल बाटाचें कॉंट्रेक्ट दियेको छा। जसलाइचें लापर भई को एवटा चरम सिमाने बनना सकीन छा। MDMS नेपाल को लागी एक दमे हामफुल होने छा अन्ने तपैले अईले सम्माज जानी सकनू भई को ला। जसको पहलुकाराण चा नियुमेरा शुरु देखिने बिवादित कमपनी भःको रा एक अर्वा खर्च गरी एस्तो बिवादित कमपनी लाई सबय सिंसेटिव जानकारी दिनू एक दमने हामफुल होना सक्छा। दोसरो गईर कान्योनी रूपमा विदेश बाट भित्रयावनी फोन रोकने मेन पॉर्पोस लियर बनायेको MDMS ले विदेश बाट नेपाल फरकीने नेपाली नागरिकले ब्यक्तिकत पर्योजन का लागी पनी फोन लियाऊना न न पाउनो रा अठार परसेंट कर असुल यू सिस्टम शुरू बाटनी बिवादमा रहेको र यदि यू सिस्टम लागू होंच वानेशी नेपाल मा 25 परसेंट स्मार्टफोन अरू बंदा उनेचन र जसले करदा जन्तामा नया फोन अरू किन्न आथिक मन्दी पर्नेचा अर्था अंतिम्मा मरिकामा पर्ने भनेको तपाइ हमी जस्तो जन्ताने यू